Hello everyone, this is Surya and welcome to BIAGEEK. आज हमारे पास है कर रहे हैं कि एक और नहीं प्रोब्लम है जिसका नाम है staircase. आज हम इसे सोल करेंगे. Consider a staircase of size N. एक number लिया हुआ है उन्होंने 4. इसके बाद उन्होंने एक staircase दिखाया हुआ है में किस तरह है ये print होगा. इसके बाद लिखा हुआ है observe that its base and the height are both equal to N and the image is drawn using hashtag symbol and spaces. The last line is not preceded by any space. जो हमारा size है let's say हगर हमारे पास एक integer है N is equal to 4 तो जो उसकी height है वो भी 4 होगी. जो उसकी height में hashtags होंगे वे भी 4 होंगे और जो उसका base है जो सबसे नीचे वाली line है उसमें भी 4 hashtag होंगे और उसने का है कि उसमें कोई भी space नहीं आएगा जो लास्ट वाली line है. write a program that print a staircase of size N इसके बाद function description है input formatter a single integer and donating the size of staircase. एक हम integer लेंगे N जो हमारी staircase का size discuss करेगा और इसके बाद output formatter print a staircase of size and using hashtag symbol and spaces. इसके बाद एक note भी है, the last line must have zero space in it. उके इन्होंने एक example दिया हुआ है, let's say एक number है 6, इसके बाद हम देखते हैं कि कैसे कैसे work क्या हुआ उन्होंने. जो हमारा पहली line है, first line में, अगर let's say number 6 है, तो हमें पहली बाद तो 6 line हमें output करा नहीं पड़ेंगी, क्योंकि उसके height भी जितना हमारा number है उसके equally होगी. और इसके बाद में let's say 6 है, तो इसके जो पहले बादी line है, उसमें 5 space होंगे, और एक hashtag होगा, तूसरी बादी line में 2 hashtag होंगे, तीसरी बादी line में 3 hashtag होंगे, और उतने ही number of spaces होंगे, अगर हम minus करते हैं लेट से अगर हमारे पास number of spaces पहली line में 5 आने हैं तो हमारे पास जो hashtag उसको 1 होना चाहिए और जो हमारे दूसरी line में 2 hashtag होंगे इसलिए हमारे 6 minus 2 is equals to 4 4 हमारे space होंगे basically हमें space print कराना है उसके बाद हमें अपना hashtag print कराना है तो अब इसे ही इसके लिए हम एक program करते हैं basically हम क्या करेंगे हम यहाँ पे इन्होंने voice staircase नाम से एक दे रखा है function हम इसमें भी direct लिख सकते हैं बट हम क्या करते हैं अपना जो integer है जो हमें number of staircase में print input कराना है वो भी हम अपने आपसे ही कराएंगे input तो इसलिए क्या करते हैं इसको cancel कर देते हैं select करके और मैं थोड़ा इसे बड़ा कर देता है इसके बाद सबसे पहले हम अपनी header file include कराएंगे hashtag include stdio.h इसके बाद अपना main function होगा int main इसके बाद सबसे पहले हमारे पास एक integer लेंगे n जिसमें हमारे पास number रहेंगी कितनी हमें number कितनी staircase size के हमें print करानी है कितनी size होगा हमारी staircase का इसके बाद हम इसे scan करा लेते हैं scanf percentile d address operator n हमने यहाँ से n में एक integer की value डाल दी है इसके बाद हम क्या करेंगे हम four loop लगाएंगे और हम एक integer ले ले लेते हैं यहाँ पर ही n is equals to one ले ले लेते हैं अब हम यहाँ पर क्या करेंगे हमें अपनी जो loop है उसे कितनी बास लाना है जितने हमारे numbers है जो हमारी जो first वाली loop है वो देखेगी कितनी row हमें print करानी है अगर number हमारी n है तो हमारी जो loop है वो भी n times ही चलनी चाहिए तो हम क्या करेंगे i की value हमारी 1 से start हो जी है तो हम क्या करेंगे i को less than equal to कर देंगे n के अगर हम इसको loop को चलाएंगे तो जब हमारी value 1 होगी 2 होगी 3 होगी 4 होगी 5 होगी और 6 होगी let's say n is equals to 6 ही ही है according to this example अगर हमारा n6 ही है तो बेसिकली 6 बार चलेगी और हमारी 6 line ही print कराएगी इसके अंदर जो हम लिखेंगे अब code करेंगे इसके अंदर की कैसे हमें अपनी space print कराने है और कैसे हमें अपना जो hashtag वो print कराना है तो बेसिकली सबसे पहले हमें space ही print कराने होंगे एक जो हम space print कराएगे वो भी हम for loop के through ही print कराएगे for loop ले लेते हैं एक integer ले ले लेते हैं j नाम का और उसे भी one पे initialize कर देते हैं अब हमें क्या कराना है जो हमारी first line है let's say number हमारे n है तो हमें n-1 space print कराने है उससे तो basically क्या कराएगे हमारा जो i है i की value 1 है तो हम क्या कराएगे j की value less than equal to n-i कराएगे क्योंकि जब हम अगली वाली line में जाएगे let's say हमारी i की value 2 हो जाएगी मतलब हम दूसरी line में है और दूसरी line में हमारे पास 2 hashtag चाहिए तो हमारे जो j की value है वो भी मतलब जो number of spaces है वे भी कम हो जाएगे let's say n is equal to 6 है और हम second line में print कराना है हमने यहाँ पर 2 hashtag print कराए है second line में यह वाले हाँ पर और जब हम 2 hashtag print करा रहे है तो हमारे पास number of spaces कितने होंगे 6 minus 2 is equal to 4 तो अब हमारे जो यह हमारा j loop है यह 4 बार चलना चाहिए तो इसके लिए हम क्या करेंगे j की value होगी less than equal to n minus i इसके बाद हम क्या कराएंगे अपने j को increment करा देंगे इसके बाद हमें इसके अंदर printf लिखना पड़ेगा printf लिखेंगे basically हमें space print कराना है space print हमने करा दिया है इसके बाद में हमें एक और for loop लगाने है जिससे हम print कराएंगे अपने hashtags कि हमारे पास कितने hashtag है for loop लगाएंगे और इसमें एक integer ले ले लेते हैं k is equals to 1 पे initialize कर लेते हैं और k को हम increment कराएंगे but हमें इसमें increment कराने से पहले एक condition लगानी होगी वो condition क्या होगी जितने हमारी i की value है उतनी ही हमारी k की value होगी अगर हम पहली line में है तो हमें अपना पहला एक ही hashtag print कराना है अगर हम first line में है तो हमें एक hashtag print कराना है अगर हम दूसरी line में है हमारा जो यह for loop की condition है यह भी clear हो गई है इसके बाद हम printf लगाएंगे और हमें इसमें क्या ग्रेंट कराना है अपना hashtag अब इतना work complete हो गया है बट एक work और है गया है इसमें क्योंकि जब हम इस loop से निकलेंगे तो हमें हमें एक line भी change करानी पड़ेगी अगर हम यहाँ पर हमने hashtag पर अपना space print करा दिया इस loop से इस से हमने hashtag print करा दिया अपना बट इसके बाद हमें एक line भी change करानी पड़ेगी तो हम एक line change के लिए भी लिख लेते हैं printf और backslash n यह हमारा line change कराता है obviously हम यहाँ पर अपने curly braces भी use कर सकते थे अगर हम करना चाहते बट हमारे पास single line है तो इसलिए हम curly braces को skip भी कर सकते हैं अगर हम यहाँ पर भी use कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ पर भी curly braces लगा सकते हैं basically अगर हम curly braces ना भी लगाते तो फिर यह for loop है वो अपने जो next line है वो ही loop में आती वो ही loop में consider करता हम ऐसे भी करा सकते हैं और बिना curly braces के भी करा सकते हैं curly braces ना लगाने condition वो ही होते है कि जो if else में भी ऐसा ही होता है अगर हमारी कोई particular condition है वो उसकी जो next one line है उसे ही अपनी condition में include कराएगा और otherwise वो सबको normally print कराते से लेगा इसके बाद हम return करा देते हैं यहाँ से 0 and हमारा जो program है वो complete हो गया अब इस code को submit कराते हैं आप मेरेको एकर रैंक पर follow कर सकते हैं आइडी description में है instagram पर follow कर सकते हैं जिने भी मैं program यहाँ पर complete करता हूँ मैं उनके सब एक pic वहाँ पर instagram पर upload कर देता हूँ अब मेरेको वहाँ पर follow कर सकते हैं thank you, bye bye मिलते हैं next program के साथ